वर सूबे में बीजेपी की लगातार मिलती जीत से विरोधी दलों की दिक्कते बढ़ गई हैं खासकर निकाई चुनौ के बाद समाजबादी पार्टी के लिए सहकारी समितियों पर अपने दबदबे को बचाए रखना एक बड़ी चुनौती होगी तो क्या आप सपा सहकारी समितियों पर अपने कबजे को बरकरार रख पाएगी ये एक एहम सवाल है 2014 में लोग सभा फिर 2017 में विधान सभा और अब निकाई चुनाओं में बीजेबी ने परचम लहरा कर विरोधी दलों को सकते मिला दिया है ऐसे में बीजेबी के बढ़ते विजरत को रोकना समाजबादी पार्टी के लिए चुनौती है और आने वाले सहकारी समितियों के चुनाओं में समाजबादी पार्टी अच्छा प्रदर्शन करना चाहेगी इधर योगी सरकार ने सहकारी समितियों के चुनाओं सम्मंदी नियोमों में फिर बदल कर दिया है और दो बार अध्यक्ष या फिरुपाद्यक्ष रह चुके लोग इस बार चुनाव नहीं लड़ पाएंगे होगी और विवस्ताएं सो विवस्तित रहेगा तो सौबावी ग्रूप से बार चंता पार्टी कारता उसमें जीत करा है उधर निकाय चुनाव में मिली जीत से उस्ताहित बीजेपी ने भी सहकारी समितियों के चुनाव को लेकर कमर कसनी शुरू कर दी है जबकि दूसरे दल अभी अपनी हार का करण खोजने में लगे है फिलहाल सहकारी समितियों पर शुरू से समाज़वादी पार्टी का दबदबा रहा है ऐसे मस्तबा की चुनावती होगी कि बीजेपी इस गड़ में सेंद न लगा पाए मौका परस्ट पार्टी है और एक करफ तो अपने को कहते हैं कि हम दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी हैं पता नहीं कितने करोड मेंबर हैं मिस्कॉल पर इनके हैं मेंबर बने थे उसके बाद दूसरे दल से आई हुए दागी लोगों को इन्होंने जोईन कराया सूबे में करीब 6,000 से ज्यादा छोटी बड़ी समितिया हैं जिनका कारेकाल अक्टूबर 17, 2017 में खत्म हो चुका है इन समितियों के जर्ये किसानों को खाद, बीज, आदी की सुविधा मुहया कराई जाती है और किसानों की फसल के उपच का 40 प्रदिशत खरीद हैनी समितियों के जर्ये किया जाता है एक तरफ PCF की बागडोर चेर्मेन शेवपाल यादव के बेटे आदित के हातों में है तो खोद शेवपाल यादव सहकारी ग्राम में विकास बैंक लिमिटेट के चेर्मेन पद पर काबिज है ऐसे में जब सूबे में राजनेतिक समिकरन पूरी तरहा BJP के पक्ष में दिखाई दे रहे हैं और सपा के कुनमे में अभी भी अखलेश और शेवपाल के बीच ताल में नहीं बैठ पाया तो क्या सहकारी समितियों से भी सपा को हाद धोना पड़ेगा यह बड़ा सवाल